नमस्कार। श्राद्ध पक्ष 16 दिन ही क्यों चलते हैं? 17, 21, 22 दिन क्यों नहीं चलते, या फिर एक महीना तक क्यों नहीं चलते? इसके पीछे क्या कारण है, क्या कथा है, आज उसके बारे में अपन जानेंगे। श्राद्ध पक्ष में कहते हैं कि इन 16 दिनों में अपने पूर्वज धरती पर आते हैं और अपने वंशजों द्वारा चढ़ाए गए अन्न और जल का ग्रहण करते हैं और पूर्वज के वंशज इन 16 दिनों में खूब दान करते हैं और अपने पितरों का कर्ज चुकाते हैं। 16 दिन श्राद्ध पक्ष चलने के पीछे एक पौराणिक कथा है और यह कथा दानवीर कर्ण से जुड़ी हुई, जो महाभारत काल की थी। कहते हैं जब कर्ण की मृत्यु होती है तब कर्ण स्वर्ग पहुंचते हैं। जब स्वर्ग में वो जाते हैं तो वहां पर उनको सोना ही सोना दिया जाता है। खाने में सोना दिया जाता है, पीने में सोना दिया जाता है, चारों तरफ उनको सोना ही सोना दिया जाता है। तब यह कर्ण एक बात देवराज इंद्र से पूछते हैं कि मुझे हर जगह सोना ही सोना क्यों दिया जा रहा है? तो देवराज इंद्र कर्ण से कहते हैं कि आपने धरती पर सोना ही सोना का दान किया था और आपने अपने पितरों का कर्ज नहीं चुकाया था। तो इस पर दानवीर कर्ण कहते हैं कि मुझे इस बात की जानकारी नहीं थी और मुझे एक मौका दिया जाए। तब कहते हैं दानवीर कर्ण को 16 दिन के लिए धरती पर भेजा जाता है और वह 16 दिन होते हैं भाद्रपद की पूर्णिमा से लेकर अश्विन मास की अमावस्या तक वो 16 दिन होते हैं। और उस 16 दिन में दानवीर कर्ण खूब दान करते हैं, खूब अन्न जल का तर्पण करते, करते हैं अपने पितरों के लिए और अपने पितरों का कर्ज चुकाते हैं उन 16 दिन में। तब से एक मान्यता चली कि ये 16 दिन ही अपने पूर्वजों के कर्ज उतारने के दिन है और इन्हीं 16 दिन में पूर्वज अपने इस धरती पर आते हैं और अन्न जल ग्रहण करते हैं। तो श्राद्ध पक्ष के 16 दिन होने के पीछे यह मान्यता है। इसी के साथ आज यही मेरा वीडियो आपको पसंद आए लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे।